ताज़ा तरीन खबरों के लिए हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर देखते हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।
मैं इस्लामुद्दीन खान और आप देख रहे हैं prahar times. Silfata के रहने वाले Ankit Patil को गलत इंजेक्शन डॉ. दाऊद खान ने लगाया था, जिसकी वजह से Ankit Patil की मौत हो गई थी, जिससे शहर में हड़कंप मच गया था। लेकिन शिकायत दर्ज होने के बाद Dayghar Police स्टेशन के वरिष्ठ पुलिस निरीक्षक रविकांत मालेकर ने गंभीरता से इस मामले की जांच की और डॉ. दाऊद खान को पिछले दिनों गिरफ्तार भी किया। मगर Dayghar Police स्टेशन को तब बड़ी कामयाबी मिली जब Silfata परिसर के Burahani Clinic चलाने वाले दाऊद खान के पास फर्जी डिग्री पाई गई। इस मामले की जांच आगे बढ़ी तो दो और फर्जी डॉक्टरों की गिरफ्तारी हुई है। डॉक्टर मोहम्मद फरहान शेख नशेमन कॉलोनी mumbra का रहने वाला है, तो डॉक्टर अब्दुल रहमान हकीमुद्दीन खान गणेश सोसाइटी भिवंडी से गिरफ्तार किया गया है। दरअसल डॉक्टर अब्दुल रहमान ये फर्जी डिग्री बनाकर फरहान डॉक्टर को देता था और फरहान के संपर्क में आने वाले डॉक्टर आसानी से ये फर्जी डिग्री हासिल कर लेते थे। इसके बदले में इन्हें एक अच्छी खासी रकम भी मिल जाती थी। डॉ. दाऊद खान यूनानी डॉक्टर था और तमाम फर्जी डिग्री लेकर लोगों की जान से खिलवाड़ करता था। बताया जा रहा है कि Ankit Patil से पहले भी डॉ. दाऊद खान की दवाओं की वजह से कई लोगों की तबीयत बिगड़ने का मामला सामने आ चुका है। Ankit Patil को जिस तरह से डॉ. दाऊद खान ने एक के बाद एक लगातार चार इंजेक्शन लगाए थे, करीब डेढ़ घंटे तक अपने क्लिनिक में भी बिठा के रखा और जब उसकी तबीयत बिगड़ने लगी उसके बाद उसे कालसेकर अस्पताल लेकर आया, मगर Ankit Patil को कालसेकर अस्पताल में मृत घोषित कर दिया गया। Dayghar Police स्टेशन के वरिष्ठ पुलिस निरीक्षक रविकांत मालेकर ने Ankit Patil की मौत की जांच के लिए सिविल सर्जन की अध्यक्षता में कमेटी भी गठित की थी और जांच में डॉ. दाऊद खान के साथ दो और बोगस डॉक्टरों की गिरफ्तारी हुई, जो फर्जी डिग्री देकर लोगों की जान से खिलवाड़ करते थे। इस पूरे मामले पर ए सी पी रमेश धुरमाल ने क्या जानकारी दी है?
स्टेशन के Silfata पे एक डॉ. दाऊद खान का बुरानी हॉस्पिटल है, उसमें उपचार लेते हुए शिरगांव का एक लड़का अमित पाटिल ये मयत हो गया था। तो उसके बारे में जांच की, वो जो डॉक्टर की उसने जो भी उसको ट्रीटमेंट दिया था, उसकी जो भी पदवी थी, इसके बारे में वैद्यकीय अधिकारी को एक रिपोर्ट पुलिस स्टेशन की तरफ से भेजा गया और वैद्यकीय अधिकारी क्यू जी कमेटी है, उन्होंने हमको रिपोर्ट भेजा है कि ये जो डॉक्टर है उसको उसका जो सर्टिफिकेट है या उसको जो जितना पावर है उसके क्षमता के ज़्यादा उसने उसको इंजेक्शन दिया है और कुछ इंजेक्शन ऐसे दिए कि जिसका क्या दुष्परिणाम होगा ये भी वो डॉक्टर को पता नहीं था। और ऐसा टोटल डेढ़ घंटा उसने उसको अपने दवाखाने में रखे और फिर जब वो आ, उसकी जान जाने लगी तब वो अपनी गाड़ी से उसको दूसरे हॉस्पिटल लेके गया। उसी के बीच में उसकी मौत हो गई। तो इसके बारे में वो डॉक्टर के ऊपर हमने गुना दाखिल कर दिया है। डॉक्टर के तपास करते समय हमको ये ध्यान में आया कि उसके उसके पास और ऐसे फर्जी डॉक्यूमेंट, फर्जी सर्टिफिकेट्स है, जैसे M D medicine, C C H, D M L T. तो उसके बारे में जब तपास किया तो हमको ये समझ में आ गया कि ये सभी सर्टिफिकेट जो है तो फर्जी है और वो सिर्फ लोगों को दिखाने के लिए है, लोगों को अपने पास आकृष्ट करने के लिए उसने लगाया है। तो उसके बारे में हमने और दो डॉक्टरों को जिनके पास से, जिनके मदद से उसने ये सर्टिफिकेट लिए थे, उनको अरेस्ट कर लिया है। और ये सर्टिफिकेट देने वाले जो और आदमी रहेंगे उनको अरेस्ट करने की प्रक्रिया अभी चालू है।
अब ये तीनों फर्जी डॉक्टर पुलिस की गिरफ्त में है। आपको बता दें कि चौबीस अप्रैल को Ankit Patil की मौत हुई थी, जिसके बाद शहर में हड़कंप मच गया था। मगर अब Dayghar Police स्टेशन के वरिष्ठ पुलिस निरीक्षक रविकांत मालेकर ने जांच की और Dr. Daud Khan के साथ दो और फर्जी डिग्री देने वाले डॉक्टरों को भी गिरफ्तार किया और आगे इस मामले की जांच जारी है। क्या इस मामले में और भी डॉक्टरों की गिरफ्तारी हो सकती है? तमाम खबरों को जानने के लिए देखते रहिए prahar times.